नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Manisha, मेरे यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत करती हूँ। Immunity, immunity ये क्या है? Immunity यानी रोग प्रतिरोधक शक्ति। हमारे आसपास बहुत सारे वायरस और बैक्टीरिया घूमते रहते हैं, उसमें से कई हमारे नाक से और मुंह से हमारे शरीर में प्रवेश करते हैं। अगर हमारी immunity कमज़ोर हो तो हम अक्सर बीमार पड़ सकते हैं। अगर हमारी immunity strong हो तो ऐसा माना जाता है कि हमारा शरीर हर बीमारी से लड़ने के लिए सक्षम रहता है। जंगल के जानवरों की तरह हम भी बिना बीमार हुए लंबी उम्र तक जी सकते हैं। नाउ डेज हमें इन्फेक्शन का बहुत सारा खतरा उठाना पड़ता है। नाउ डेज हमें कोरोना वायरस, म्यूकोरमाइकोसिस और ओमाइक्रोन जैसे इन्फेक्शन का खतरा रहता है। इससे जान भी जा सकती है। अगर हमारी immunity strong हो तो हमें इन्फेक्शन का खतरा कम रहता है। तो मैं इस video में, अ, होम्योपैथी से हम हमारी immunity कैसे बढ़ा सकते हैं ये बताऊंगी। तो ज़्यादा देर न करते हुए मैं आपको मेडिसिन एक एक करके homeopathic medicine बताऊंगी। पहली जो मेडिसिन है उसका नाम है Tinospora mother tincture. आप सबको तो गिलोय के बारे में पता ही है। अगर आप आपकी immunity कम समय में बढ़ाना चाहते हैं तो इस मेडिसिन का प्रयोग करें। Immunity बढ़ाने के लिए ये होम्योपैथी में बहुत ही पावरफुल मेडिसिन है। वायरल इन्फेक्शन, सर्दी, खांसी, जुकाम, फीवर के साथ साथ ये बालों का झड़ना, डायबिटीज़, कोलेस्ट्रॉल, जोड़ों का दर्द, इसमें भी बहुत फायदेमंद है। इस मेडिसिन के आप 15 बूंद सुबह, 15 बूंद शाम को गुनगुने पानी में ले सकते हैं। और बच्चे जो 12 साल के, अ, नीचे की उम्र के हैं उनके लिए 5 बूंद सुबह, 5 बूंद शाम को आप ये ले सकते हैं। दूसरी जो मेडिसिन है उसका नाम है Ocimum sanctum mother tincture. इसको तुलसी कहते हैं। दुनिया के बहुत सारे फार्मास्यूटिकल कंपनी में इसका उपयोग किया जाता है। इसमें एंटीबैक्टीरियल, एंटीमाइक्रोबियल गुणधर्म पाए जाते हैं। इससे खांसी, जुकाम, सरदर्द जैसे बीमारियां ठीक होती है। इसके साथ साथ क्रॉनिक डिसीजेज जैस-, जैसे ब्रोंकाइटिस, अस्थमा, इसमें भी ये बहुत उपयोगी मेडिसिन है। इसकी dosages आधा कप पा-, गुनगुने पानी में 15 बूंद सुबह, 15 बूंद शाम को आप ले सकते हैं। और बच्चे जो 12 साल की उम्र के हैं उनके लिए 5 बूंद सुबह, 5 बूंद शाम को ले सकते हैं। तीसरी जो मेडिसिन है उसका नाम है Echinacea. ये इन्फेक्शन के लिए बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। अगर आप किसी इन्फेक्शन के कांटेक्ट में आए हो तो ये तुरंत इन्फेक्शन स्टॉप करता है और आपको बीमार नहीं पड़ने देता। ये immunity बढ़ाने के लिए भी बहुत अच्छी मेडिसिन है। Echinacea एक खून की, अ, खून को भी साफ करता है, जैसे फोड़े फुंसी आपको नहीं होने देता। गैंग्रीन जैसे कंडीशन में, सेप्टिक कंडीशन में ये बहुत ही लाभकारी है। इसका भी सेवन आप 15 बूंद सुबह, 15 बूंद शाम गुनगुने पानी में ले सकते हैं। चौथी जो मेडिसिन है उसका नाम है Ashwagandha.
अगर आप जल्दी थक जाते हैं, थोड़ा काम करते ही आपको थकान महसूस होती है, तो ये बहुत लाभकारी मेडिसिन है। इस मेडिसिन से आपको ताकत मिलती है, शक्ति मिलती है। अश्वगंधा में एंटीऑक्सीडेंट रहते हैं, तो इसकी वजह से आप वायरल फीवर, खांसी, सर्दी जुकाम से दूर रहते हैं और ये इन्फेक्शन नहीं होने देती और आपके अंदर immunity बढ़ती है। कैंसर जैसे खतरनाक बीमारियों में भी ये बहुत लाभकारी है। ये कैंसर के सेल को रोकने में मदद करती है। तो ये मेडिसिन आप पंद्रह बूंद सुबह, पंद्रह बूंद शाम को आधा कप गुनगुने पानी में ले सकते हैं। तो इसके, इससे आपकी immunity बढ़ जाएगी और आपको इन्फेक्शन नहीं होगा। अगर आपको ये मेरा video पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।